हेलो फ्रेंड्स, आप सब कैसे हो? तो आशा है कि आप सब अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो हम विंटर में लाते हैं, पर वो पूरे साल तक हमारे गार्डन की सुंदरता बढ़ाते हैं। जैसे कोलियस है, इनको अगर हम लाते हैं अभी, ये पूरे साल पूरी गर्मी हमारे गार्डन में रंग बिरंगा लुक पूरा बनाए रखते हैं। बहुत ही अच्छे प्लांट होते हैं। कहीं भी आप लगाएँगे बहुत ही हार्डी प्लांट होते हैं। इनको थोड़ा सा इनकी टिप से तोड़ के आप लगा देंगे, ये बहुत आसानी से आपके गार्डन में बने रहेंगे। पिटूनिया के प्लांट हमारे गार्डन में अगर दिसंबर जनवरी में हम नर्सरी से ले के लगा लेते हैं तो ये काफ़ी दिन तक हमारे गार्डन में मई जून तक बहुत अच्छे से flowering करते हैं, क्योंकि ये फुल धूप में चलने वाले बहुत अच्छे प्लांट हैं। अगर बहुत कड़ी मई जून की धूप है तो आप कुछ सैडी एरिया में रख दें, फिर भी ये flowering करते रहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही अच्छे प्लांट्स हैं जो हमारे गार्डन में सालों साल ये रह सकते हैं। अगर हम बरसात में इनको बचा ले गए तो अगले सीज़न के लिए भी ये बचे रहते हैं और इनको बीज इनका कलेक्ट करके भी हम अपने गार्डन में बचा सकते हैं, अगले साल लगा सकते हैं। तो बहुत ही अच्छे प्लांट होते हैं पिटूनिया के और भर भर के flowering करते हैं। सिंगल पेटल, डबल पेटल सब में आते हैं। क्लेंचो भी बहुत अच्छा फ्रेंड पौधा है जो हमारे गार्डन में पूरे साल बना रहता है और फिर एक बार ले आ लें दोबारा लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। और ये देखिए गेंदा और मेरीगोल्ड, ये भी अगर हम एक बार गार्डन में ले आ लेते हैं नर्सरी से तो दोबारा लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि एक बार अगर आप आपके गार्डन में हो गया तो फिर इनको कटिंग से हम धीरे धीरे बढ़ा सकते हैं, अपने गार्डन में हमेशा ही लगा सकते हैं। नहीं तो इनके बीजों को भी कलेक्ट करके हम आगे के लिए रख सकते हैं और लगाते जाते हैं। तो बहुत ही अच्छा flowering प्लांट है। और इसी तरह गुलाब भी है फ्रेंड, जो कि बहुत ही अच्छा flowering प्लांट है, जो एक बार अपने गार्डन में आप ले आ लेते हैं तो दोबारा फिर लाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो गुलाब भी बहुत अच्छा, एक बार आप ले आ लेंगे तो फिर दोबारा आपको लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हमेशा ही फूल देते रहते हैं गर्मी भर। और फ्रेंड ये देखिए कैलेंडुला, ये भी मई जून तक अगर आप सैडी एरिया में रखते हैं तो बहुत अच्छे से flowering करते हैं। और सॉल्विया भी, ये भी काफ़ी दिन तक आपके गार्डन में बने रहते हैं, बहुत अच्छे flowering प्लांट हैं फ्रेंड्स।
इनको भी आप थोड़ा बड़े पौधे आप फरवरी में भी ले आ सकते हैं, जो कि आपके गार्डन में अच्छे से बने रहेंगे। विनका के भी प्लांट बहुत अच्छे हैं इस समय लाने के लिए, जो कि ये काफ़ी दिन तक गर्मी भर आपको flowering देंगे, सैडी एरिया में रख देंगे आप तो बहुत अच्छे से चलते हैं, कटिंग से भी तैयार हो जाते हैं। इसी प्रकार डेंथस, साल्विया सारे अच्छे प्लांट हैं जो कि आपको मई जून तक flowering बहुत अच्छे से देते रहते हैं। डेंथस बहुत अच्छा flowering प्लांट है जो कि आप इनको जड़ों से भी अलग करके अलग अलग लगा सकते हैं और इनको आप कटिंग से भी बहुत अच्छे से ग्रो कर सकते हैं। तो इनको अभी भी आप ले सकते हैं, अभी खिले भी मिल जाएँगे, आप कलर देख के ले आ सकते हैं। और इस मई जून तक तो बहुत ही अच्छे से खिलते रहते हैं। फिर आप कटिंग लगा करके इनको बढ़ा सकते हैं। बरसात में आप बचा ले जाएं तो पूरे साल भर तक आप, आपके गार्डन में रहते हैं फ्रेंड्स। और ये है जेरेनियम, और जेरेनियम भी बहुत अच्छा flowering प्लांट है। तो ये काफ़ी दिन तक इनका फूल बना रहता है। अभी तो बहुत अच्छी धूप में ये हो जाएंगे और नहीं तो उसके बाद सैडी एरिया में आप रखिए, बहुत अच्छे से ये आपके गार्डन में चलेंगे। मई जून तक तो ये फ्लावर बचा के अगर आप रखते हैं सैडी एरिया में तो बहुत अच्छे से चलते हैं। और फ्रेंड्स ये देखिए सिनेरिया भी बहुत अच्छा flowering प्लांट है, एक बार खिल जाता तो फ्रेंड इसका फूल इसी तरह बना रहता है। तो फ्रेंड इनको भी आप ले आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये देखिए मेरे कुछ इंडोर plants, और आज बहुत बारिश हुई है तो इस वजह से बहुत अच्छे धुले धुले लग रहे हैं फ्रेंड्स। दो plants हम ले आए हैं नर्सरी से, एक है स्नैक प्लांट, ये मेरे पास नहीं था, और ये है स्पाइडर प्लांट। ये दोनों प्लांट मैं लाई हूँ नर्सरी से, बहुत अच्छे वायु को शुद्ध करने वाले प्लांट हैं ये। तो देखिए फ्रेंड्स plants अच्छे हेल्दी हैं, तो इनको मैं अभी दो तीन दिन हुआ लाई हूँ और हमने तुरंत रिपोर्ट भी कर दिया, बहुत अच्छे से चल रहे हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा।